बच्चों, जय हिंद। बच्चों, आज जो चर्चा में है वो है परिसीमन आयोग। द हिंदू की न्यूज़ में है और ये क्यों चर्चा में है? क्योंकि जो जम्मू कश्मीर के एक राजनीतिक दल है नेशनल कॉन्फ्रेंस। नेशनल कॉन्फ्रेंस ने सर्वोच्च न्यायालय के सेवानिवृत्त न्यायाधीश न्यायमूर्ति रंजना प्रसाद देसाई की अध्यक्षता में गठित जम्मू कश्मीर परिसीमन आयोग से एक पत्र के माध्यम से केंद्र शासित प्रदेश के राजनीतिक दलों के साथ होने वाली आगामी बैठकों के एजेंडे का विवरण मांगा है। जम्मू और कश्मीर परिसीमन आयोग के अनुसार आयोग द्वारा अपनी अंतिम रिपोर्ट वर्ष 2011 की जनगणना के आधार पर तैयार की जाएगी और रिपोर्ट में भौगोलिक स्थिति, दुर्गम इलाकों और वर्तमान में जारी जो परिसीमन प्रक्रिया है, जिसे हम लोग delimitation एक्सरसाइज कहते हैं, उसके लिए संचार के साधनों और उपलब्ध सुविधाओं को भी ध्यान में रखा जाएगा। आयोग को केंद्र शासित प्रदेश की तिरासी सदस्यीय विधानसभा के लिए सात अतिरिक्त सीटों को निर्धारित करने का दायित्व सौंपा गया है। जम्मू कश्मीर में जो पहला परिसीमन हुआ था वो 1951 में एक परिसीमन समिति के द्वारा किया गया था और इसके तहत उस समय के राज्य को 25 विधानसभा क्षेत्रों में बांटा गया था, मतलब वहाँ पर 25 विधानसभा की सीटें निर्धारित की गई थी। इसके बाद 1981 में पहली बार पूर्ण परिसीमन आयोग का गठन किया गया और इस आयोग के द्वारा 1981 की जनगणना के आधार पर वर्ष उन्नीस सौ पचानवे में अपनी सिफारिशें प्रस्तुत की गईं और इसके बाद से राज्य में अब तक कोई परिसीमन नहीं हुआ। इसका मतलब जो अब हो रहा है वो तीसरा परिसीमन है। फिर 2020 में जम्मू कश्मीर के लिए वर्ष 2011 की जनगणना के आधार पर परिसीमन करने के लिए एक परिसीमन आयोग का गठन किया गया और इस आयोग को संघ शासित प्रदेश में सात अन्य सीटों को जोड़ने और अनुसूचित जाति और जनजाति समुदायों को आरक्षण देने का आदेश दिया गया। नए परिसीमन के बाद जम्मू कश्मीर में सीटों की कुल संख्या 83 से बढ़कर 90 हो जाएगी। ये सीटें पीओके के लिए आरक्षित 24 सीटों के अतिरिक्त होगी और इन सीटों को विधानसभा में खाली रखा जाएगा। किनको? वो 24 सीटें जो पीओके की हैं उनको खाली रखा जाएगा। जम्मू कश्मीर में परिसीमन की आवश्यकता क्यों हुई? दरअसल परिसीमन अधिनियम जो 2002 था और अन्य जम्मू कश्मीर विशिष्ट विधेयकों के साथ 2019 में केंद्र सरकार के द्वारा जम्मू कश्मीर पुनर्गठन अधिनियम 2019 के प्रावधानों के अनुसार केंद्र सरकार द्वारा पिछले साल 6 मार्च को केंद्र शासित प्रदेशों के लोकसभा और विधानसभा क्षेत्रों को फिर से निर्धारित करने के लिए इस आयोग का गठन किया गया। परिसीमन का मतलब होता है कि किसी राज्य में क्षेत्रीय निर्वाचन क्षेत्रों की सीमा निर्धारण करना।
और ये जो प्रक्रिया होती है एक उच्च अधिकार प्राप्त एक आयोग के द्वारा की जाती है और इस आयोग को औपचारिक रूप से परिसीमन आयोग कहते हैं या फिर हम लोग इसे सीमा आयोग भी कह सकते हैं। परिसीमन आयोग के आदेशों को कानून के के तहत शक्तियां प्राप्त होती हैं और इन्हें किसी भी अदालत के समक्ष चुनौती नहीं दी जा सकती। परिसीमन आयोग अधिनियम 2002 के अनुसार केंद्र सरकार के द्वारा नियुक्त परिसीमन आयोग में तीन सदस्य होते हैं, जिसमें अध्यक्ष के रूप में उच्चतम न्यायालय के सेवानिवृत्त न्यायाधीश या फिर सेवारत भी हो सकते हैं और पदेन सदस्य के रूप में मुख्य निर्वाचन आयुक्त और या फिर इनके द्वारा नामित निर्वाचन आयुक्त और राज्य निर्वाचन आयुक्त शामिल होते हैं। अगर हम इसके संवैधानिक प्रावधानों की बात करें तो हमें आर्टिकल 82 को याद रखना है। 82 कहता है कि प्रत्येक जनगणना के बाद भारत की संसद के द्वारा एक परिसीमन अधिनियम कानून बनाया जाता है। और एक आर्टिकल और है आर्टिकल 170, जिसे हम लोग कहते हैं 170। इसके अनुसार प्रत्येक जनगणना के बाद परिसीमन अधिनियम के अनुसार राज्यों को भी क्षेत्रीय निर्वाचन क्षेत्रों में विभाजित किया जाता है। तो उम्मीद करता हूं कि ये जो द हिंदू में ये न्यूज़ थी परिसीमन आयोग के संबंध में आपको अच्छी लगी होगी, तो इसे ज़रूर देखें। नमस्कार, जय हिंद।